आज हम तीसी का लड्डू बनाने जा रहे हैं। इसके लिए 1 केजी तीसी लिए हैं। तीसी कहिए या flaxseed कहिए या अलसी कहिए, जो भी समझ। गैस जलाना है, कढ़ाई गर्म होगा, अब तीसी डालना है। 1 केजी तीसी है, थोड़ा थोड़ा करके भूनना है। देखिए इतना तीसी हम एक बार में भूज रहे हैं। ऐसे फ्राई करते रहना है। तीसी को हल्का हल्का चलाते रहिए ताकि अच्छे से जले ना, भूज जाए। अच्छे तरह से इसको चलाते रहना है बराबर गैस पर। देखिए तीसी चटकने लगे, उसका आवाज़ आने लगे। देखिए तीसी हमारा भुजा गया है। अब निकाल देंगे इसको, हम निकाल दिए। और फिर देखिए ये 750 ग्राम मेरा गुड़ है और ये 50 ग्राम मखाना है। और ये 2-3 चम्मच घी डाल के मखाना को हम भूजेंगे। देखिए हल्का सा इसको रोस्ट कर लेना है। देखिए चलाते रहना है, तब तक भूजते रहना है जबकि थोड़ा सा कड़ा ना हो जाए। अच्छा से भूजने पर ये थोड़ा सा अच्छा भुजा जाएगा तब। देखिए बराबर इसको चलाते रहिए, नहीं तो जल जाएगा। मखाना डालने से इसका टेस्ट अच्छा लगता है थोड़ा सा।
देखिए मखाना मेरा भुजा गया। एक पीस इसको लेके देखना है, फूट जाए तो समझ जाइएगा कि मखाना हमारा भुजा गया। देखिए ये।
देखिए अब हम गुड़ का पाक बनाने जा रहे हैं। इसके लिए 2 कटोरी पानी लेना है। 750 ग्राम गुड़ है। अब गुड़ को डाल देंगे हम, सारे गुड़ को डाल दीजिए। अब हम गुड़ का ये पाक बनाने जा रहे हैं। देखिए इस तरह से डाल देना है गैस। देखिए पाक इस तरह से तैयार हो रहा है। अभी बना नहीं है अच्छी तरह से, अभी बना नहीं है। इसी तरह का पाक होना चाहिए, ऐसे बनते रहेगा गुड़ का। देखिए पाक अब हमारा तैयार हो गया है। इस तरह का ही चाहिए, ना ज़्यादा कड़ा ना चाहिए हार्ड। इस तरह का ही पाक मेरा तैयार हो गया है। देखिए इस तरह का ही होना चाहिए। अब तीसी को हम थोड़ा थोड़ा करके इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके 3-4 बार में पिसा जाएगा। थोड़ा थोड़ा करके इसको पीस लेना है।
एक फाइन देखिए पाउडर बन गया है। इसी तरह से सारा तीसी को पीस लेना है। ये मखाना को भी हम रोस्ट कर लिए थे, इस तरह से मिक्सी में इसको पाउडर बना लेना है। ये देखिए एक बर्तन लिए है, इसी में सारे जो भी हम तीसी पीस के रखे हैं उसको हम डालेंगे इसमें। अब जो मखाना पीस लिए थे वो पाउडर बना गया था, अब इसको भी डाल देंगे इसमें। 50 ग्राम था मेरा मखाना, ये 100 ग्राम किशमिश है।
ये 50 ग्राम मेरा नारियल है, इसको हम कद्दूकस कर लिए हैं।
अब सारे मिश्रण को मिक्स कर देना है, अच्छी तरह से मिला लेना है। ये सर्दियों में हमारे यहाँ खाया जाता है तीसी, खासकर बिहार में ठंड के मौसम में। इस तरह से मिक्स करने के बाद देखिए मेरा जो पाक बन के रेडी है। अब इसमें हम 2-3 चम्मच घी डाल रहे हैं, देसी घी। आपके पास है तो डालिए, नहीं तो नहीं भी डाल सकते हैं। अब घी को भी डाल के थोड़ा मिक्स कर लेना है, देना है इसको अच्छी तरह से बढ़िया से, ताकि चारों तरफ सब मिक्स हो जाए जो भी है इसमें डाले हैं। देखिए घी मिक्स हो गया। ज़्यादा घी नहीं डालना है क्योंकि अलसी में तेल अपना ही होता ही है। देखिए पाक जो गुड़ का हम चाशनी बनाए हैं वो हम डाल रहे हैं, थोड़ा थोड़ा करके डाल देना है। देखिए डाल देना। अब इसको मिक्स करना है, हाथ मत लगाइएगा, ये चम्मच से ही या जो भी आपके पास बर्तन है चलाने वाला उसको अच्छी तरह से इसी से मिक्स करना है, नहीं तो हाथ जलने लगेगा। इस तरह से मिक्स कर देना है पूरा। देखिए मेरे जितना चाशनी था सब इसमें लग गया है। अभी पूरा हम डालेंगे और गरम गरम इसको मिक्स करेंगे हम। देखिए थोड़ा सा बचा हुआ था वो भी डाल दे रहे हैं। थोड़ा सा मीठा होगा तो अच्छा लगता है थोड़ा खाने में। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देना है ताकि जो चाशनी देखिए इस तरह से मिक्स करने के बाद हो जाता है। अब इसको अच्छे तरह से मिक्स कर देना चाहे हाथ से लगा के इसको सारा मिक्स करके एक जगह दबा देना है, नहीं तो ऐसे बिखरा के रखिएगा तो ठंडा हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा तो वो बंधेगा नहीं। अब देखिए थोड़ा थोड़ा करके इसको इस तरह से दबा दबा के लड्डू बना लेना है। देखिए इस तरह से दबा दबा के धीरे धीरे देखिए मेरा बन के तैयार हो गया है। इस तरह से सारे लड्डू बना लें, खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। ये इस तरह से बन जाएगा।
इस तरह से लड्डू धीरे धीरे आप धीरे धीरे बना लेना है। सर्दियों के मौसम में ये तीसी का लड्डू खाया जाता है, बहुत ही गर्म होता है। देखिए मेरा 1 किलो का लड्डू बन के तैयार है। अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर कर दीजिएगा।